हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी। स्वागत है आपका ShivaniKiRasoi में। दोस्तों, आज मैं आप लोग से शेयर करने जा रही हूं सिर्फ 5 मिनट में बनने वाला चावल के आटे के डोसे की रेसिपी। ये खाने में बेहद टेस्टी लगता है और बनाने में भी बहुत आसान है। तो अगर आप लोग को भी डोसा बहुत पसंद है तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो डोसा बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में हम लेंगे डेढ़ कटोरी चावल का आटा। इसमें हम कुछ भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, ना सूजी का और ना ही मैदा का और ना ही बेसन का, सिर्फ चावल के आटे से बनाएंगे। और डेढ़ कटोरी चावल का आटा डालने के बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। एक बार में अगर ज़्यादा पानी डाल देंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है। और अच्छे से मिक्स करते हुए इसका एक पतला सा घोल रेडी करना है चावल के आटे का। तो ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और पानी डाल के ये आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा अभी ये गाढ़ा है और ये बाउल जो है इसके लिए छोटा पड़ गया है। तो चलिए अब हम इसको दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर देते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, दूसरे बाउल में हम डाल दिए हैं। उसके बाद पानी डाल के इसका हम एक पतला सा घोल रेडी कर लिए। आप देख सकते हैं इसी तरीके का घोल होना चाहिए, एकदम गाढ़ा नहीं होना चाहिए, पतला होना चाहिए घोल चावल के आटे का। तो चावल के आटे का घोल है रेडी। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्च, प्याज, हरी मिर्च और अदरक। तो सभी चीज़ों को एकदम बारीक कट करना है और अदरक को हम घिस के ले लिए हैं ग्रेट करके। और अब हम सभी चीज़ों को इसमें डाल देंगे इस घोल में। मोटे-मोटे पीसेस में नहीं कट करना है, सभी चीज़ों को एकदम बारीक कट करना है। और आप चाहें तो इसमें गाजर भी डाल सकते हैं एकदम बारीक कट करके या फिर ग्रेट करके। तो अब सब्जियों को डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच Chilli flakes. टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिए तो हम इसमें एक चम्मच नमक का इस्तेमाल करें, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक छोटे चम्मच से जीरा। तो अब लास्ट में इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच खट्टी दही। तो दही जो है थोड़ी सी खट्टी होनी चाहिए तभी अच्छा बनता है और टेस्टी लगता है ये डोसा। तो बस एक ही चम्मच ऐड करना है, ज़्यादा दही नहीं डालना है, नहीं तो डोसा जो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बन जाएगा। इसलिए बस एक चम्मच दही डालना है, कुछ भी नहीं डालना है। हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और आप देख सकते हैं दोस्तों, डोसे का जो बैटर है वो इस तरीके का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, थोड़ा पतला ही चलेगा। पतला रहेगा तो ठीक रहेगा, लेकिन गाढ़ा नहीं चलेगा। तो डोसे का तो बैटर रेडी है। तो अब हम गैस ऑन करके तवा चढ़ा दिए, उसमें हम डाल दिए एक चम्मच रिफाइंड ऑयल और तवे को अच्छे से गर्म कर लेंगे, तब इसमें हम डालेंगे बैटर। तो तवा जो वो अच्छे से गर्म हो चुका है, जब तक धुआं ना निकले तब तक इसमें बैटर नहीं डालना है। अब गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और उसके बाद करछुल से हम इसमें इस तरीके से बैटर डालेंगे। आप देख सकते हैं हम किस तरीके से बैटर डाल रहे हैं। तो इसमें हम तीन करछुल बैटर डाल रहे हैं और बैटर डाल के और अब हम इसको अच्छे से एक से डेढ़ मिनट तक पकने देंगे हाई फ्लेम पे।
तो एक से डेढ़ मिनट बाद आप देखिएगा इसके नीचे जो है ब्राउन लेयर आ जाएगा। तो इसको अच्छे से पकने देते हैं एक से डेढ़ मिनट के लिए। तो ये देखिए दोस्तों, डोसे को कुछ मिनट नीचे से पकाने के बाद आप देख सकते हैं नीचे जो है ब्राउन कलर आ चुका है और काफ़ी अच्छे से पक चुका है। और ये नीचे से थोड़ा सा भी नहीं चिपका है, बहुत ही आसानी से इसको हम पलट सकते हैं। तो अब हम इसको क्या करेंगे, आसानी से पलट देंगे। तो हम हाथों से ही इसको पलट देते हैं, आप देखिए इस तरीके से। और आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा कलर आया और कितना अच्छा देखने में भी लग रहा है, बिल्कुल भी नहीं चिपका और बिल्कुल भी एक थोड़ा सा भी नहीं टूटा है ये डोसा। और आप देख सकते हैं बहुत ही परफेक्ट बना है। तो अब हम दूसरे तरफ से भी इसको एक मिनट के लिए पका लेते हैं। लो फ्लेम पे पकाएंगे अब हम इसको, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, बस लो फ्लेम पे एक मिनट के लिए दूसरे तरफ से भी पका लेते हैं। उसके बाद ये डोसा रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो डोसा है दोनों तरफ से अच्छे से पक चुका है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा दिखने में लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगने वाला है। तो चलिए अब हम इस डोसे को एक प्लेट में निकाल लेते हैं और उसके बाद एक और डोसा हम आप लोग को बना के दिखाते हैं। उसके लिए फिर से हम तवे पे एक से डेढ़ चम्मच तेल डालेंगे और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। गर्म होते ही इसके ऊपर डाल देंगे बैटर। तो बैटर को क्या करना है, सबसे पहले अच्छे से मिक्स करना है, तब हम तवे पे डालेंगे, क्योंकि चावल का आटा जो है वो नीचे बैठ जाता है, इसलिए अच्छे से मिक्स करके और उसके बाद फिर से हम तवे पे तीन करछुल बैटर डाल देंगे और इसको भी हम अच्छे से एक से डेढ़ मिनट तक नीचे से पकने देंगे। उसके बाद पलट के हम एक मिनट के लिए और पका लेंगे और इसी तरीके से सभी डोसा हम बना लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सिर्फ 5 मिनट में बनने वाला चावल के आटे का डोसा बनके है तैयार। तो आपने देखा इसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम मेहनत और बहुत ही कम टाइम में बन जाता है और बच्चे बड़े सभी को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और जिसको डोसा बहुत ज़्यादा पसंद है खाना, उसको तो ये बनाना बनता है। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।